नमस्कार दोस्तों, Axis Bank share में हमें एक बहुत ही अच्छी तेज़ी देखने को मिली है और दोस्तों ये शेयर आ गया है अपने इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस के नज़दीक में। तो दोस्तों चलिए करते हैं Axis Bank share का technical analysis और देखते हैं कि इस शेयर में क्या अभी भी खरीदारी करने का एक अच्छा मौका है, क्या इस शेयर में यहाँ से हमें एक तेज़ी देखने को मिलेगी या फिर गिरावट देखने को मिलेगी। और दोस्तों अंत में हम ये भी डिस्कस करेंगे कि ये शेयर हमें शॉर्ट टर्म में कौन से टारगेट्स अचीव करता हुआ दिखाई दे सकता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले अगर हम बात करते हैं Axis Bank share में इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस के बारे में, तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस शेयर में एट हंड्रेड एंड फिफ्टीन रुपीज़ का ये वाला जो लेवल है, ये लेवल एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है, क्योंकि यहाँ पर आप देखो दोस्तों पहले भी इस शेयर ने इसी लेवल पर मल्टी टाइम रेजिस्टेंस फेस किया है और दोस्तों अभी ये शेयर एकदम अपने रेजिस्टेंस के नज़दीक आ गया है। तो यहाँ पर एट हंड्रेड फिफ्टीन रुपीज़ का लेवल एक इम्पॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है। दोस्तों यहाँ पर दूसरा जो रेजिस्टेंस है इस शेयर में वो है एट फिफ्टी रुपीज़ का लेवल। यहाँ पर आप देखो एट फिफ्टी के लेवल पर पहले भी इस शेयर ने एक बार रेजिस्टेंस फेस किया था और ये शेयर ये रेजिस्टेंस ब्रेक नहीं कर पाया था, इसलिए हमें इस शेयर में एक बहुत बड़ी गिरावट देखने को मिली थी। तो यहाँ पर एट हंड्रेड फिफ्टीन और एट हंड्रेड फिफ्टी ये दोनों लेवल्स एक इम्पॉर्टेंट रेजिस्टेंस के काम करेंगे। दोस्तों यहाँ पर अगर हम बात करते हैं इस शेयर में इम्पॉर्टेंट सपोर्ट की, तो यहाँ पर सेवन सेवेंटी सिक्स रुपीज़ का लेवल एक अच्छा सपोर्ट लेवल है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये वाला लेवल। दोस्तों आइए अब हम अप्लाई करते हैं इस शेयर में कुछ इंपॉर्टेंट टेक्निकल इंडिकेटर्स और देखते हैं ये इंडिकेटर्स हमें क्या सिग्नल दे रहे हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मैं दो इंडिकेटर्स को अप्लाई करूँगा, एम ए सी डी और आर एस आई। तो यहाँ पर जब तक इंडिकेटर्स अप्लाई हो रहे हैं तब तक आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो stockmarket रिलेटेड अपडेट्स के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो इस शेयर में जो एम ए सी डी इंडिकेटर है उसमें हमें एक बेरिश बुलिश क्रॉसओवर देखने को मिला है और एम ए सी डी अभी पॉजिटिव है। आर एस आई की वैल्यू अगर हम देखते हैं तो आर एस आई अभी सिक्सटी प्लस में आ गया है। तो दोनों टेक्निकल इंडिकेटर यहाँ पर बुलिश दिखाई दे रहे हैं। दोस्तों अगर हम बात करते हैं इस शेयर में खरीदारी करने की, तो यहाँ पर अगर आपके पास कोई भी होल्डिंग है तो फिलहाल आप इस शेयर को भी होल्ड करके चल सकते हो। इस शेयर में सबसे पहला टारगेट रहेगा एट हंड्रेड फिफ्टीन का लेवल। अगर ये शेयर एट हंड्रेड फिफ्टीन के ऊपर जाता है और उसके ऊपर अगर ये शेयर स्टेबल हो जाता है तो उसके बाद दोस्तों शॉर्ट टर्म में ये शेयर हमें एट फिफ्टी रुपीज़ से लेके एट एटी फाइव रुपीज़ तक जाता हुआ दिखाई दे सकता है। तो दोस्तों अगर ये शेयर एट हंड्रेड फिफ्टीन का लेवल का ब्रेकआउट देता है तो इस शेयर में एक शानदार तेज़ी आएगी और उसके बाद आप इस शेयर में खरीदारी कर सकते हो। फिलहाल तो ये शेयर मुझे बहुत ज़्यादा बुलिश दिखाई दे रहा है, पर दोस्तों अगर ये शेयर रेजिस्टेंस ब्रेक नहीं करता तो यहाँ पर गिरावट आने की भी संभावना हो सकती है। इसलिए अगर आपके पास कोई भी होल्डिंग है तो आप सेवन सेवेंटी फाइव का स्टॉप लॉस लगा सकते हो। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। ये वीडियो का एजुकेशनल वीडियो था, इसलिए इस शेयर में मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है। धन्यवाद।